नमस्कार दोस्तों, आज 13 अप्रैल 2024 बसपा सुप्रीमो Mayawati और भीम आर्मी चीफ Chandrashekhar Azad से जुड़ी आज की तमाम छोटी बड़ी खबरों को लेकर आपके बीच हाजिर हुए हैं। सभी खबरों को एक एक करके विस्तार से जानेंगे। इससे पहले आपसे एक छोटा सा निवेदन है, अगर आप सच्चे अम्बेडकरवादी हैं तो कमेंट बॉक्स में जय भीम जरूर लिखें। इस वीडियो करें ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और बहुजन समाज के इस चैनल को सब्सक्राइब करके सहयोग जरूर करें। पहली बड़ी खबर की अगर हम बात करें तो भोजपुरी फिल्म अभिनेता पवन सिंह ने की बसपा सुप्रीमो Mayawati से मुलाकात। बहुजन समाज पार्टी के टिकट पर चुनाव लड़ सकते हैं भोजपुरी सुपरस्टार पवन सिंह। जी हां मित्रों, आपको बता दें कि भोजपुरी स्टार पवन सिंह ने बीएसपी सुप्रीमो Mayawati से मुलाकात की है। संभावना जताई जा रही है कि भोजपुरी एक्टर बहुजन समाज पार्टी के टिकट पर चुनाव लड़ सकते हैं। दो दिन पहले ही उन्होंने काराकाट से लोकसभा चुनाव लड़ने का ऐलान किया था। हालांकि अब तक पवन सिंह की ओर से बहुजन समाज पार्टी से टिकट मिलने की आधिकारिक पुष्टि नहीं की गई है। इसके पहले पवन सिंह को भाजपा ने आसनसोल से टिकट दी थी, लेकिन उन्होंने आसनसोल से चुनाव लड़ने से इनकार कर दिया। आपको बता दें कि पवन सिंह ने काराकाट की लोकसभा सीट को चुना है। इसी के चलते पवन सिंह ने बसपा सुप्रीमो Mayawati से मुलाकात की है और Mayawati से मुलाकात करने के बाद अब संभावना यह जताई जा रही है कि वो बहुजन समाज पार्टी के टिकट पर ही चुनाव लड़ेंगे। अगली बड़ी खबर, बसपा सुप्रीमो Mayawati ने जारी की उत्तर प्रदेश में लोकसभा चुनाव के प्रत्याशियों की चौथी सूची, नौ बड़े नामों का कर दिया है ऐलान। जी हां मित्रों, आपको बता दें कि आज बीएसपी के द्वारा उत्तर प्रदेश की लोकसभा सीटों को लेकर चौथी प्रत्याशी जारी की गई, जिसमें सबसे पहले आजमगढ़ से आपको बता दें कि भीम राजभर को टिकट दिया है, जो कि पूर्व में बीएसपी के प्रदेश अध्यक्ष रह चुके हैं। घोसी लोकसभा सीट से बालकृष्ण चौहान, एटा लोकसभा सीट से मोहम्मद इरफान को टिकट दिया गया है। इसके अलावा धौरहरा लोकसभा सीट से श्याम किशोर अवस्थी को बसपा सुप्रीमो Mayawati के द्वारा टिकट दिया गया है। फैजाबाद की लोकसभा सीट से सचिदानंद पांडे को मैदान में उतारा गया है। बस्ती लोकसभा सीट से बसपा के द्वारा दयाशंकर मिश्रा को मैदान में उतारा गया है। गोरखपुर की लोकसभा सीट से जावेद सिमनानी को आपको बता दें कि बहुजन समाज पार्टी ने टिकट दिया है। चंदौली लोकसभा सीट से सत्येंद्र कुमार मौर्य को बीएसपी ने टिकट दिया है। इसके अलावा रॉबर्टगंज से आपको बता दें कि धनेश्वर गौतम को बीएसपी के द्वारा टिकट दिया गया है। तो आज बहन जी ने उत्तर प्रदेश लोकसभा चुनाव को लेकर चौथी सूची में नौ प्रत्याशियों को मैदान में उतारा है। अगली बड़ी खबर, नगीना लोकसभा सीट से आया ताजा सर्वे, Chandrashekhar Azad और बहुजन समाज पार्टी में देखने को मिली सीधी टक्कर। समाजवादी पार्टी और भाजपा कर रही हैं हवा हवाई जीत का दावा। जी हां मित्रों, आप सभी को पता ही होगा कि आज़ाद समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष Chandrashekhar Azad के नगीना लोकसभा सीट से चुनाव लड़ने पर देश भर में यह सीट हॉट सीट बनी हुई है। इसी बीच आपको बता दें कि एक बड़े मीडिया चैनल यूपी तक के द्वारा सर्वे किया गया, जिसमें आपको बता दें कि लिखा गया कि बिजनौर की नगीना सीट पर बसपा ने ठोका जीत का दावा, आकाश आनंद की रैली का होगा असर, या फिर बीजेपी प्रत्याशी ओम कुमार और आज़ाद समाज पार्टी के Chandrashekhar Azad में किसी एक को मिलेगी जीत। इस तरीके से आपको बता दें कि कैप्शन देते हुए ऑप्शन दिए गए कि बसपा जीतेगी, बीजेपी जीतेगी या आज़ाद समाज पार्टी जीतेगी या कोई अन्य जो दल है वो जीतेंगे। तो यहाँ पर आपको बता दें कि Chandrashekhar Azad के लिए जो लोग लोगों की पसंद बने हुए हैं Chandrashekhar Azad, वो छियालीस फीसदी लोग यह चाहते हैं कि Chandrashekhar Azad ही नगीना से चुनाव जीते और छियालीस प्रतिशत जनता नगीना की Chandrashekhar Azad को पसंद कर रही है। इसके अलावा आपको बता दें कि बहुजन समाज पार्टी के पक्ष में उनतीस फीसदी लोग हैं, जबकि भाजपा के पक्ष में सिर्फ नौ प्रतिशत लोग हैं। इसके अलावा इंडिया गठबंधन या किसी अन्य प्रत्याशी की बात करें तो सोलह फीसदी किसी अन्य के खाते में वोट जा सकते हैं। तो ये जो सर्वे आया है इससे साफ पता चलता है और आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि Chandrashekhar Azad के पक्ष में नगीना में किस तरीके से माहौल बनाया हुआ है। फिलहाल आपकी क्या राय है, कमेंट करें। धन्यवाद।